हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 7 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये वर्कशीट 9 अगस्त 2021 की है।
ये शुरू करते हैं आज की worksheet solving linear equation having the variable on both side. Dear student, we have know about how to solve the equation having linear expression on one side in the previous worksheet. Now let us try understand how to solve the equation having linear expression on both sides. तो आइए देखते हैं बेटा क्या दिया गया वर्कशीट में। Solve the equation three x minus four equal to x minus five. तो इसे सॉल्व करना है। तो देखो बेटा क्या किया जाता है, जब भी दोनों तरफ लीनियर इक्वेशन है, एक्स यहाँ देखो दोनों तरफ हमें एक्स दिखाई दे रहा है, तो इसे सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए to ultimate two x from R H subtract two x both side. तो हम एक नंबर लेंगे और उसको दोनों तरफ या तो मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ऐड करेंगे, जिससे कि एक तरफ की वैल्यू क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो देखो क्या किया गया है यहाँ पे, यहाँ पे हमने क्या किया, टू एक्स को दोनों तरफ क्या कर दिया गया है, माइनस कर दिया। टू एक्स को हमने दोनों तरफ क्या किया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो अब देखो क्या हुआ, यहाँ की वैल्यू ज़ीरो हो गई है ना। अब हमारे पास में क्वेश्चन क्या बच गया, देखो थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस हुआ तो एक्स माइनस फोर इक्वल हमारे पास में हुआ माइनस फाइव का, ठीक है। अब जब इसको आगे सॉल्व करते हैं, अब देखो हमारे पास में क्या इक्वेशन बची, x minus four equal minus five के। तो अब हम फिर से करते हैं बेटा, दोनों तरफ हम क्या करते हैं, फोर को ऐड कर देते हैं, फोर को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। जब हम दोनों तरफ क्या करते हैं, फोर को ऐड करते हैं, तो देखो यहाँ की वैल्यू जीरो हो जाएगी, यहाँ सिर्फ एक्स बच जाएगा हमारे पास में, और यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा हमारे पास में, माइनस वन बच जाएगा। तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। इसको करने का बेटा एक इजी मेथड भी है जो मैं आपको समझाती हूँ। इसमें क्या किया जाता है, जो भी एक्स नंबर होते हैं उनको एक तरफ ले लिया जाता है और जो न्यूमेरिकल्स नंबर होते हैं उनको एक तरफ ले लिया जाता है इक्वल के दूसरी तरफ। तो देखिए सॉल्व करते हैं हम इसे। देखिए हम लिखते हैं थ्री एक्स माइनस, यहाँ देखो, और जब लेके जाते हैं इक्वल को हम दूसरी इक्वल के दूसरी तरफ किसी न्यूमेरिकल नंबर को या जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है इसको लेके जाते हैं, तो हम जो सिंबल है वो चेंज कर देते हैं। यहाँ पे प्लस का है तो हमने कर दिया two x minus two x कर दिया इक्वल। अब यहाँ पे माइनस फोर का था तो ये देखो माइनस, यहाँ पे माइनस फाइव दिया गया क्वेश्चन में हमें, देखो ये दिया गया ना माइनस फाइव। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फोर को इस तरफ ले जाएंगे, लेकिन इसे क्या कर देंगे, प्लस में कन्वर्ट कर देंगे। अब देखो यहाँ पे क्या बच गया, एक्स बच गया, और यहाँ पे क्या बच गया हमारा माइनस वन। तो ये हमारा सोल्व हो गया। ये इसका ईजी मेथड है, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए यहाँ पे हमें क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो बेटा एग्जाम्पल्स को हम, आप अपनी नोटबुक से करिएगा एग्जाम्पल अपने, आ, मैं आपको क्वेश्चन आंसर करवा देती हूँ। इसमें देखो सेम मेथड यही किया गया बेटा। देखो fourteen minus two x plus two, two x plus fourteen, तो इसमें क्या किया गया है, वही मेथड को बार बार में यूज़ किया गया है कि पहले हम क्या करेंगे, फोर्टीन माइनस वन को हम इनको डिवाइड करेंगे, तो देखो हमारे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में क्या आएगा, fourteen minus two x minus two equal to x plus four x, ठीक है। ये देखो कैसे आया, क्यों इसको हमने सॉल्व कर लिया, हमने जैसे टू एक्स, देखो टू एक्स प्लस टू है तो इसको हमने एक्सपेंड कर दिया, तो क्या हुआ, टू एक्स प्लस फोर आ गया हमारे पास में, ठीक है।
इसी तरह से आगे एक्सपेंड करने के बाद में देखो सेम वही मेथड यूज़ किया गया है। अब हमारे पास में जब 14 में से हमने टू, फोर्टीन में से टू माइनस किया तो हमारे पास में कितना आया 12, और इसी तरह हमारे पास में सिक्स प्लस फोर आया। हमारे पास क्या आया बेटा, सिक्स प्लस फोर। अब देखिए आगे क्या होगा बेटा, जब इसको एक्सप्रेशन को हम पूरा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में देखो यहाँ पे क्या आएगा, twelve minus eight x plus four. तो अब हम क्या किया, दोनों तरफ ट्वेल्व को हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया, तो हमारे पास में वैल्यू क्या बची, एट माइनस एट, ठीक है। तो एक्स एट से देखो क्या हुआ, हमने क्या कर दिया, एक्स की वैल्यू क्या रह गई हमारे पास में एट। तो बेटा अभी आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होगे, जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो दोनों मेथड लेंगे तो शायद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो हम करते हैं आज की एक्सरसाइज। ये एग्जाम्पल भी आपकी एनसीईआरटी से लिया गया है, तो इसकी आप प्रैक्टिस करिएगा, जब आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे बाकी तब वो ईजी हो जाएगा आपके लिए करना। तो आइए करते हैं क्वेश्चंस बेटा। तो आइए करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर वन। आइए देखते हैं ज़रा क्वेश्चन नंबर वन बेटा देखो क्या है, three x plus five equal है टू एक्स माइनस एट के। तो देखो बेटा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या किया जाएगा, हमारे पास में ये प्लस फाइव है तो हम दोनों तरफ क्या करते हैं, माइनस फाइव कर देते हैं। जब दोनों साइड में हम क्या करते हैं, माइनस फाइव करते हैं, तो हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, three x plus five minus five, two x plus eight minus five, ठीक है। अब यहाँ से ये कट गया, अब हमारे पास में क्या रह गया यहाँ पे, थ्री एक्स इक्वल क्या होगा, टू एक्स, एट में से फाइव गया थ्री, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ left hand side and right hand side दोनों तरफ क्या करते हैं, टू एक्स को माइनस कर देते हैं। टू एक्स को जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा गया बेटा, देखो बेटा three x minus two x equal, यहाँ पे क्योंकि ये प्लस का था तो plus two x minus two x equal three, तो ये फिर हमारा कट हो गया। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास में, थ्री। तो ये तो है इसका फर्स्ट मेथड जो हमने वर्कशीट में देखा है। आइए इसका इजी मेथड देखते हैं बेटा कि क्या होगा इसका इजी मेथड। तो देखिए three x plus five equal to x minus plus eight. तो बेटा एक्स वाले नंबर हम एक तरफ ले आते हैं और जब लाते हैं तो जो साइन है वो चेंज कर देते हैं। तो देखो थ्री एक्स, अब टू एक्स को हम इधर लाएंगे, इधर लाने के लिए हमने क्या किया, माइनस टू एक्स कर दिया। हमने क्या कर दिया बेटा, हमने यहाँ पे माइनस टू एक्स कर दिया। अब एट यहाँ था, अब फाइव को हम इक्वल किस तरफ लेके गए हैं तो हमने क्या कर दिया, माइनस फाइव, हमने क्या कर दिया, माइनस फाइव। तो देखो अब सिंपल है, टू एक्स में से थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस किया तो हमने क्या बचा, एक्स, और एट में से फाइव किया तो थ्री। ये हमारा हो जाएगा फर्स्ट का आंसर बेटा, ये है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अब हम करते हैं next question, question number two. दोनों ही मेथड से हम सारे क्वेश्चंस करेंगे। देखो four x minus six equal है थ्री एक्स प्लस सिक्स के। तो देखो यहाँ पे क्या है, माइनस सिक्स है ना, तो हमें सिक्स हटाना है, तो हम क्या करेंगे, पहले किसी भी तरफ का ले लो वो कोई बात नहीं है, हम पहले क्या करते हैं प्लस सिक्स दोनों तरफ कर देते हैं। जब हम प्लस सिक्स करेंगे तो हमने यहाँ पे भी प्लस सिक्स लिख दिया, सेम नंबर हमने यहाँ पे भी लिख दिया, दोनों तरफ सेम होना चाहिए बेटा। तो अब देखो ये दोनों क्या हो गया, कट हो गया, हमारे पास में क्या बच गया यहाँ पे फोर एक्स, और इसको सॉल्व करते हैं तो थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व, ये दोनों ऐड हो गए और कितना हो गया थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व हो गया। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, अब हम थ्री एक्स को हटाते हैं तो हम दोनों तरफ क्या करते हैं माइनस थ्री एक्स कर देते हैं। हम दोनों तरफ क्या करते हैं माइनस थ्री एक्स। जब हम दोनों तरफ बेटा माइनस थ्री एक्स कर देंगे तो देखो क्या होगा, फोर एक्स Minus three, minus four x minus three x equal three x minus three x equal plus twelve. तो देखो ये तो आपस में कट हो जाएगा और यहाँ पे क्या बच जाएगा हमारा सेवन x, seven x equal है ट्वेल्व के। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ सात से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। दोनों तरफ सेवन से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा seven x divided by seven equal twelve by seven. तो देखो सेवन से सेवन कट हो गया और अब क्या होगा, यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस एक्स इक्वल किसके हो जाएगा, ट्वेल्व बाय सेवन के। तो बेटा एक्स कभी भी माइनस में नहीं होता है तो हम कर देंगे एक्स इक्वल किसके हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व बाय सेवन के। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं, देखो यहाँ पे हो जाएगा एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व बाय सेवन के। तो आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं यहाँ पे बेटा, इसी का बेटा इजी मेथड देखते हैं, four x minus six three x plus six. तो देखो हम क्या करते हैं, एक्स वाली वैल्यू एक तरफ ले जाते हैं फोर एक्स, और यहाँ पे ये प्लस का था इसलिए सिंबल चेंज हो गया, माइनस थ्री एक्स हो गया। ये सिक्स यहाँ पे आया और ये क्या था बेटा माइनस का था इसलिए जब यहाँ पे आया तो ये प्लस का हो गया। बस इसी बात का यहाँ पे ध्यान रखना है। ये हो गया हमारा सेवन एक्स क्योंकि दोनों माइनस में है और यहाँ पे हो गया हमारा ट्वेल्व। अब एक्स हम क्या करेंगे, देखो इसका मतलब है सेवन मल्टीप्लाई एक्स, तो हम जब इक्वल की दूसरी तरफ इस सेवन को लेके जाएंगे, हमें सिर्फ एक्स चाहिए ना, तो जितना भी इसके आगे पीछे हमें हटाना है यहाँ से, तो इस सेवन को हम जब इस तरफ लेके जाएंगे तो क्या कर देंगे, डिवीजन कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो ट्वेल्व बाय सेवन आ जाएगा। अब वापस वही आ रहा है हमारे पास में minus x equal twelve by seven, तो हम क्या करेंगे, माइनस को इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल किसके हो जाएगा, ट्वेल्व बाय सेवन के। तो ये है इसका दूसरा मेथड। ठीक है बेटा, आप कोई भी मेथड करिए जो आपको आसान लगता है, बट समझना ज़रूरी है। अब हम करते हैं question number three. Question number three थोड़ा सा लेंथी है बेटा, तो ध्यान से समझ लीजिए। तो देखिए क्या है, three x plus two, three x plus two, three by two equal one by three x equal minus seven. तो अब हम क्या करेंगे, multiply two on both side, दोनों साइड में हम क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस नंबर को भी हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, देखो हमने यही किया, और इस नंबर को भी हम फर्स्ट पहले क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अब टू से मल्टीप्लाई करने के बाद देखो उन्होंने क्या दिया है, स्टेप बढ़ाए हैं बस, बाकी कुछ नहीं है। देखो अब क्या किया, पहले टू को इससे मल्टीप्लाई किया, देखो ये रहा, फिर टू को इससे मल्टीप्लाई करा, इसी तरह पहले टू को इससे मल्टीप्लाई किया, फिर टू को इससे मल्टीप्लाई किया। ठीक है, हर एक स्टेप आपके क्लियर होना चाहिए कि कैसे कैसे हुआ है। यहाँ तक समझ आया। अब हम इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो मल्टीप्लाई किया तो कितना आया सिक्स एक्स, और यहाँ से देखो टू से टू कट हो गया तो कितना आया थ्री बच गया। इसी तरह से यहाँ क्या हो गया टू बाई थ्री, और टू को सेवन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया फोर्टीन। अब क्या करेंगे, multiply three on both side. Both side में फिर से क्या करना है, थ्री से मल्टीप्लाई करना है। तो हमारे पास में फर्स्ट नंबर ये था और सेकंड नंबर हमारे पास में ये है, तो हम इस, इस दोनों तरफ क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। देखो ये रही हमारी क्वेश्चन ये बनी। अब इसे सोल्व करते हैं तो देखो क्या होगा बेटा, फर्स्ट पहले थ्री को इससे मल्टीप्लाई किया गया, फिर थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई किया गया, ठीक है, फिर थ्री को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई किया गया, थ्री को फिर फोर्टीन से मल्टीप्लाई किया गया। अब इसे सोल्व करते हैं तो जब थ्री को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा एटीन एक्स, थ्री को थ्री से किया नाइन। इसी तरह थ्री को जब टू बाई थ्री से किया तो ये कट हो गया तो कितना आया टू एक्स, और थ्री को फोर्टीन से किया तो कितना आया बेटा फोर्टी टू।
ठीक है, ये देखो इतना। उसके बाद देखो बच्चे क्या हुआ है, अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ यहाँ पे प्लस नाइन है तो हम दोनों तरफ नाइन माइनस कर देते हैं, दोनों तरफ हम क्या करेंगे नाइन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो ये पॉइंट्स लिख लीजिएगा बेटा। तो जब करेंगे तो देखो यहाँ पे भी हमने माइनस नाइन लिख दिया, यहाँ पे भी हमने सेम इक्वेशन के आगे माइनस नाइन लिख दिया, तो ये हमारा कट हो गया। अब हमारे पास में क्या बचा, एटीन एक्स और टू एक्स माइनस, अब देखो फोर्टीन टू माइनस नाइन, तो दोनों ही माइनस किया तो यहाँ पे कितना हो गया फिफ्टी वन। ठीक है, अब देखिए क्या करना है, अब हमें इस टू एक्स को हटाना है, है ना, तो हम क्या करेंगे दोनों ही तरफ क्या कर देंगे माइनस को टू, टू एक्स माइनस कर देंगे, दोनों ही तरफ क्या करेंगे टू एक्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो क्या हुआ eighteen x minus two x equal क्या होगा two x minus two x plus two x minus two x equal fifty one. तो ये हमारा कट हो गया। अब हमारे पास में कितना बचा सिक्सटीन माइनस फिफ्टी वन। अब देखो फिर क्या करना है, sixteen minus sixteen x equal है माइनस फिफ्टी वन के। तो अब दोनों ही तरफ हम क्या करेंगे सिक्सटीन से डिवाइड कर देंगे। जब सिक्सटीन से डिवाइड कर दिया तो क्या हुआ एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स इक्वल किसके आया minus fifty one equal sixteen के। बच्चे मैंने आपको कहा था थोड़ा सा लेंथी है क्योंकि हर एक स्टेप को अच्छे से बताया गया है, अब ध्यान से समझ के करेंगे तो आपको टफ नहीं लगेगा। आइए अब इसका हम इजी मेथड देखते हैं बेटा। देखिए क्या होगा बेटा इजी मेथड, इसमें क्या किया three x plus three x equal one by three x minus seven. तो हम क्या करेंगे बेटा, देखो जिस भी नंबर के नीचे कोई नंबर नहीं होता हम उसके नीचे वन लगा देते हैं। अब हम इसका एलसीएम ले लेते हैं। जब हम एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, देखो टू बाई टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया six x plus three divided by two, इसी तरह वन बाई सेवन को जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन। इतना समझ में आया बच्चे? देखो जब ये स्टेप आ गया, अब देखो क्या करना है, अब इन दोनों नंबर को हम, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको हम टू से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो देखो three six x plus three two one x plus twenty one, ये समझ में आया बच्चे आपको? हमने क्या किया क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ऊपर वाले नंबर को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया और इस वाले नंबर को हमने टू से मल्टीप्लाई किया। अब सीधा सा जैसे क्रॉस करते हैं हम मल्टीप्लाई करते कर दीजिए, सिक्स को एटीन से एटीन एक्स आया, थ्री को थ्री से किया नाइन आया, टू को वन से किया टू एक्स आया, टू को ट्वेंटी वन से किया फोर्टी टू आया। अब हमारे पास में सिंपल इक्वेशन आ गई जो हम कर रहे थे। अब हम वापस वही करते हैं, एक्स वाले नंबर एक तरफ ले लेते हैं, एटीन एक्स ये प्लस का है इसलिए यहाँ पे माइनस हो गया, two x equal minus forty two और ये प्लस का था इसलिए यहाँ पे माइनस नाइन हो गया। ठीक है, अब देखिए आगे क्या करना है, सिक्सटीन में एटीन में से टू गया, सिक्सटीन एक्स बचा और इन दोनों को ऐड कर दिया क्योंकि दोनों माइनस के तो माइनस फिफ्टी वन। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, यहाँ डिवाइडेड हो जाएगा minus fifty one equal sixteen. X की वैल्यू क्या हो जाएगी minus fifty one equal sixteen. ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बेटा यहाँ माइनस लगा दीजिएगा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्या है next question, question number four, two x minus three x minus two इक्वल है माइनस फोर प्लस फोर के, ठीक है। तो वही सेम मेथड है। फर्स्ट हम इसको क्या करेंगे, इसको आप ब्रैकेट को खोल दीजिए तो देखो क्या होगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, इक्वेशन में क्या होगा, टू एक्स, ये थ्री एक्स आ जाएगा। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ से करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। ये हमारे पास फोर एक्स का फोर एक्स रहा। अब हम करते हैं दोनों तरफ, अब हम इसको फोर को हटाना है तो दोनों तरफ हम क्या कर देते हैं, माइनस फोर कर देते हैं। तो हमने दोनों तरफ क्या कर दिया, ऐड कर दिया माइनस फोर को। जब हम माइनस फोर को ऐड करेंगे तो ये हमारा कट जाएगा और यहाँ पे हमारे पास क्या बच जाएगा, टू बच जाएगा। और टू एक्स और थ्री एक्स में से क्या बच, जब टू एक्स प्लस के और थ्री एक्स माइनस के होंगे तो हमारे पास में क्या बचेगा, माइनस एक्स प्लस टू। और यहाँ पे हमारे पास में क्या बचा, फोर एक्स। समझ में आ रहा है बेटा, ध्यान से तसल्ली से समझिए इसको, ठीक है। अब हमारे पास में इतनी इक्वेशन बची है। अब इस इक्वेशन में हमें x को हटाना है तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ x को प्लस कर देंगे। यहाँ पे भी हमने x को प्लस कर दिया और यहाँ पे भी हमने x को प्लस कर दिया, ठीक है। आगे देखते हैं क्या, जब हम यहाँ पे, ये तो हमारा कट गया, यहाँ हमारे पास में कितना बचा, टू बचा। जब हम फोर एक्स माइनस का और एक्स को प्लस किया तो कितना बचा, थ्री एक्स माइनस के, माइनस थ्री एक्स बचा हमारे पास में। अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ थ्री से डिवाइड करते हैं। दोनों तरफ क्या करेंगे हम, थ्री से डिवाइड करेंगे। जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू बाई थ्री और यहाँ पे क्या होगा, three x divided by three, तो ये कट जाएगा, तो क्या आएगा, two by three equal minus x. तो हमें पता है कि एक्स के आगे माइनस नहीं लगाते तो एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, माइनस टू बाई थ्री। ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। इसका हम नेक्स्ट इजी मेथड भी एक बार देख ही लेते हैं बेटा। देखिए क्या होगा, two x minus three equal, एक मिनट इसको थोड़ा, सॉरी बच्चे, इसको हम अब देखते हैं, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। Two x minus three x equal x minus two equal minus x four x plus four. तो पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं तो देखो क्या होगा, थ्री एक्स प्लस सिक्स आ गया हमारे पास में, सेम वही इक्वेशन रही। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको पहले सो, जितना सोल्व होता है इजी मेथड से करते जाओ। तो हम पहले इसको सोल्व करते हैं, थ्री एक्स माइनस के थ्री एक्स में से प्लस का टू एक्स गया तो कितना बचा, minus x plus six minus four x plus four. ये अभी हमारे पास में इक्वेशन आ गई। अब इसको सेम उसी मेथड से करते हैं, एक्स वाले नंबर एक तरफ ले जाते हैं तो माइनस एक्स यहाँ पे प्लस फोर, ठीक है, इक्वल है प्लस फोर ये था, और यहाँ पे आके ये माइनस में हो गया तो माइनस सिक्स, तो क्या बचा three x equal minus two के। तो एक्स की वैल्यू क्या हो रही है बेटा, two minus two divided by three, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.